ग्लोबल हंगर इंडेक्स घी 2022 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, यह पांच संकेतकों पर आधारित है, जिसमें कुपोषण और चाइल्ड वेस्टिंग शामिल है। दो, दक्षिण एशिया के देशों में भारत के बाद अफगानिस्तान एकमात्र ऐसा देश है जिसका सूचकांक में सबसे खराब प्रदर्शन है। तीन, वर्ष 2022 की रिपोर्ट ने भारत को गंभीर देशों की श्रेणी में रखा है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है, है? ए एक और दो, बी एक और तीन, सी केवल दो, डी एक, दो और तीन। उत्तर सी। प्रसंग। ग्लोबल हंगर इंडेक्स घी 2022 भारत को 121 देशों की सूची में 107वें स्थान पर रखता है। घी के बारे में ग्लोबल हंगर इंडेक्स वैश्विक, क्षेत्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर भूख को व्यापक रूप से मापने और ट्रैक करने के लिए डिज़ाइन किया गया एक मापक है, जो समय के साथ भूख के कई आयामों को दर्शाता है। यह कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्थहुंगरहिल्फ द्वारा प्रकाशित किया गया है। उद्देश्य। इसका उद्देश्य भूख के खिलाफ संघर्ष में जागरूकता और समझ बढ़ाना, देशों और क्षेत्रों के बीच भूख के स्तर की तुलना करने का एक तरीका प्रदान करना तथा दुनिया के उन क्षेत्रों पर ध्यान आकर्षित करना है जहां भूख का स्तर उच्चतम है और भूख मिटाने की अतिरिक्त आवश्यकता का सबसे बड़ा प्रयास है। यह चार संकेतकों पर आधारित है जो एक साथ भूख की बहुआयामी प्रकृति को दर्शाते हैं। एक, अल्पपोषण, अपर्याप्त कैलोरी सेवन के साथ जनसंख्या का हिस्सा। दो, बाल बौनापन, पाँच साल से कम उम्र के बच्चों का हिस्सा जिनकी लंबाई उनकी उम्र के हिसाब से कम है, जो लंबे समय से चल रहे कुपोषण को दर्शाता है। तीन, चाइल्ड वेस्टिंग, पाँच साल से कम उम्र के बच्चों का हिस्सा जिनका वजन उनकी ऊंचाई के हिसाब से कम है, जो तीव्र कुपोषण को दर्शाता है। चार, बाल मृत्यु दर, अपर्याप्त पोषण और अस्वास्थ्यकर वातावरण के कारण अपने पांचवें जन्मदिन से पहले मरने वाले बच्चों का हिस्सा। भारतीय परिदृश्य, युद्ध से तबाह अफगानिस्तान 109 को छोड़कर।
भारत का स्थान सभी पड़ोसी देशों से नीचे है। यह श्रीलंका चौंसठ, नेपाल इक्यासी, बांग्लादेश चौरासी और पाकिस्तान निन्यानवे से नीचे है। अफगानिस्तान दक्षिण एशिया का एकमात्र ऐसा देश है जिसका प्रदर्शन भारत से भी खराब है। घी में भारत के 29.1 स्कोर के कारण इसे गंभीर श्रेणी में रखा गया है। वैश्विक भूख सूचकांक 2021 में भारत 116 देशों में 101 स्थान पर था। सटट योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के तहत लॉन्च किया गया है। दो, यह पारंपरिक ईंधन के विकल्प के रूप में संपीड़ित बायोगैस को बढ़ावा देता है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है, है? ए. केवल एक, बी. केवल दो, सी. एक और दो दोनों, डी. उपरोक्त में से कोई नहीं। उत्तर बी। प्रसंग सटट योजना के तहत स्थापित किए जा रहे संपीड़ित बायोगैस संयंत्रों में पराली का उपयोग करने हेतु बायोमास को कच्चे माल के रूप में उपयोग करने का प्रयास किया जा रहा है। वैकल्पिक और हरित परिवहन ईंधन के रूप में संपीड़ित बायोगैस को बढ़ावा देने के लिए वर्ष 2018 में पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के तहत सटट पहल शुरू की गई थी। सटट नाम की इस पहल का उद्देश्य विकासात्मक प्रयास के रूप में किफायती परिवहन के लिए एक स्थायी विकल्प प्रदान करना है, जिससे वाहन उपयोगकर्ताओं के साथ साथ किसानों और उद्यमियों दोनों को लाभ होगा। उद्देश्य एक, वाहन उपयोगकर्ताओं के साथ साथ किसानों और उद्यमियों को लाभान्वित करने के लिए विकासात्मक प्रयास। दो, खेतों में पराली जलाने और कार्बन उत्सर्जन के कारण शहरी वायु प्रदूषण से प्रभावी ढंग से निपटना। तीन, कच्चे तेल के आयात पर निर्भरता कम करना और किसानों की आय, ग्रामीण रोजगार तथा उद्यमिता बढ़ाने के लिए प्रधानमंत्री के लक्ष्य को साकार करना। चार, नगर निगम के ठोस कचरों का कुशल उपचार और निपटान करना। पाँच, सीबीजी संयंत्रों से उत्पादित किण्वित जैविक खाद एफओएम का उपयोग करके जैविक खेती को बढ़ावा देना। चुनावी बॉन्ड के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, यह राजनीतिक दलों को चंदा देने के लिए खरीदे गए वचन पत्र की तरह है।
दो, सभी पंजीकृत राजनीतिक दल चुनावी बॉन्ड प्राप्त करने के पात्र हैं। तीन, कोई भी प्रदाता चुनावी बॉन्ड केवल डिजिटल मोड में या बैंक चेक के माध्यम से खरीद सकता है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है, है? ए एक और तीन, बी दो और तीन, सी केवल एक, डी एक, दो और तीन। उत्तर ए। प्रसंग। सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से पूछा कि क्या चुनावी बॉन्ड की प्रणाली राजनीतिक दलों को धन देने के लिए पैसे के स्रोत का खुलासा करती है, जबकि केंद्र ने बार बार कहा है कि यह योजना बिल्कुल पारदर्शी है। चुनावी बॉन्ड राजनीतिक दलों को दान देने के लिए एक वचन पत्र या एक वित्तीय साधन की तरह है, जिसे भारत का कोई नागरिक या भारत में निगमित या स्थापित व्यक्ति, कंपनी द्वारा खरीदा जा सकता है। केवल वे राजनीतिक दल इसे प्राप्त करने हेतु पात्र हैं जो लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा उनतीस ए के तहत पंजीकृत हैं और पिछले आम चुनाव में लोकसभा या राज्य की विधानसभा के लिए डाले गए वोटों का कम से कम एक प्रतिशत हासिल किया है। चुनावी बॉन्ड को एक पात्र राजनीतिक दल द्वारा केवल अधिकृत बैंक के खाते के माध्यम से भुनाया जाएगा। ध्यातव्य है कि भारतीय स्टेट बैंक को चुनावी बॉन्ड जारी करने और भुनाने के लिए अधिकृत किया गया है। कोई भी व्यक्ति अकेले या अन्य व्यक्तियों के साथ संयुक्त रूप से चुनावी बॉन्ड खरीद सकता है। ये ब्याज मुक्त बॉन्ड हैं और मांग पर धारक को देय हैं। कोई भी व्यक्ति इन बॉन्डों को केवल डिजिटल रूप से या चेक के माध्यम से खरीद सकता है। बॉन्ड एक हजार रुपये, दस हजार रुपये, एक लाख रुपये, दस लाख रुपये और एक करोड़ रुपये के मूल्य वर्ग में बेचे जाते हैं। एक पात्र राजनीतिक दल द्वारा अपने खाते में जमा किए गए चुनावी बॉन्ड से प्राप्त धनराशि उसी तिथि को क्रेडिट जमा हो जाता है। चुनावी बॉन्ड जारी होने की तारीख से 15 कैलेंडर दिनों के लिए वैध होंगे और वैधता अवधि की समाप्ति के बाद चुनावी बॉन्ड जमा किए जाने पर किसी भी बॉन्ड प्राप्तकर्ता राजनीतिक दल को कोई भुगतान नहीं किया जाएगा। डब्ल्यू ई ई फोरम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, इसकी स्थापना वर्ष 2002 में दुनिया भर के 46 संगठनों के एक गैर लाभकारी संघ के रूप में की गई थी।
दो। वर्ष 2022 के लिए अंतर्राष्ट्रीय ई वेस्ट दिवस की theme recycle it all, no matter how small है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। उत्तर सी। संदर्भ अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस 2018 से हर साल 14 अक्टूबर को ई कचरे के प्रभावों को प्रतिबिंबित करने के अवसर के रूप में आयोजित किया जाता है। वर्ष 2022 के लिए अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस की theme recycle it all, no matter how small है। WEEE फोरम अपशिष्ट विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक उपकरण WEEE के प्रबंधन से संबंधित परिचालन संबंधी जानकारी के संबंध में दुनिया का सबसे बड़ा बहुराष्ट्रीय क्षमता केंद्र है। यह दुनिया भर के छियालीस WEEE प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबल ऑर्गेनाइजेशंस का एक गैर लाभकारी संघ है और इसकी स्थापना अप्रैल 2002 में हुई थी। WEEE फोरम सर्वोत्तम प्रविधियों के आदान प्रदान और अपने प्रतिष्ठित ज्ञान आधार टूल बॉक्स के माध्यम से अपने सदस्यों को उनके संचालन में सुधार करने और सर्कुलर इकोनॉमी के प्रमोटर के रूप में स्थापित होने में सक्षम बनाता है। WEEE forum producer responsible organisations का एक जीवंत समुदाय है जो विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक कचरे की चुनौती से निपटने के लिए प्रतिबद्ध है। छोटे, अप्रयुक्त, मृत या टूटे प्लग इन और बैटरी से चलने वाले उत्पादों की जमाखोरी इस वर्ष के पांचवें वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय ई वेस्ट दिवस का फोकस है। जी सात समूह भारत को just energy transition partnership JETP पर वार्ता में शामिल करना चाहता है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक, इसका उद्देश्य ऊर्जा क्षेत्र में उत्सर्जन को कम करना और कोयला चरणबद्ध प्रक्रिया में तेजी लाना है। दो, Bharat just energy transition partnership वार्ता का समर्थन करता है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी उपरोक्त में से कोई नहीं।
उत्तर ए। दक्षिण अफ्रीका और जर्मनी, फ्रांस, यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका तथा यूरोपीय संघ के बीच just energy transition partnership JETP दक्षिण अफ्रीका में कोयले के उपयोग से फेज आउट का समर्थन करने के लिए COP 26 के सबसे उल्लेखनीय परिणामों में से एक था। इस प्रकार शुरू में इसे दक्षिण अफ्रीका की डिकार्बोनाइजेशन योजनाओं का समर्थन करने के लिए संरचित किया गया था। यह कोयले के उपयोग से चरणबद्ध तरीके से बाहर निकलने और उत्सर्जन को कम करने के लिए अमीर या विकसित देशों की एक पहल है। यह साझेदारी पहचान किए गए विकासशील देशों में डिकार्बोनाइजेशन प्रयासों के लिए धन मुहैया कराती है। इसका उद्देश्य ऊर्जा क्षेत्र में उत्सर्जन को कम करना और कोयला फेज आउट प्रक्रिया में तेजी लाना है। पहली बार COP 26 में घोषित इस साझेदारी के बाद भारत, इंडोनेशिया, सेनेगल और वियतनाम के संदर्भ में भी इसी तरह की साझेदारी के लिए जी सात द्वारा घोषणा की गई। हालांकि भारत सरकार द्वारा भारत को इस साझेदारी पर वार्ता में शामिल करने के जी सात देशों के प्रयास पर असहमति दर्ज की गई है। भारत का तर्क है कि कोयले को एक प्रदूषणकारी ईंधन के रूप में अलग नहीं किया जा सकता है तथा ऊर्जा संक्रमण वार्ता सभी देशों के लिए समान शर्तों पर होनी चाहिए।